इस लेक्टर में हम डिस्स करने जा रहे हैं रिफ्लेक्शन गिरेटिंग क्या होती है या कौन केव रिफ्लेक्शन गिरेटिंग क्या होती है और इसे कैसे बनाय जाता है तो रिफ्लेक्शन गिरेटिंग बनाने के लिए हम यूज करते हैं metal plate concave shape की जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं इसको बोलते हैं concave shape बिल्कुल जिस तरीके साथ आपने देखा होगा concave lens तो यहाँ पर lens ना ले करके metal की plate लेते हैं concave shape की आकिरती की और उस पर हम चानली का polish करके उसको mirror बना डेते हैं पड़ा और जैसे वह mirror बन जाता है उस पर फिर हम हीरे की नोक से एक इंच में लगबख 10,000 से 35,000 रेखाएं खीचते हैं यहाँ पर रेखाएं खीचने का मतलब होता है slit बनाना जहां से हम रेखाएं खीचते हैं वहाँ पर polish बच जाता है जिससे वह बन जाता है अवरोद यानिके non transparent बोल सकते हैं या फिर non reflecting बोल सकते हैं तो जहाँ पर हमने polish किया था बेसिकली वहाँ पर तो होती है reflection surface और जहाँ पर हमने रेखाएं खीचती है वहाँ पर बन जाती है non reflection surface और इसी को हम बोलते है reflection grating basically grating क्या होती है slit का एक समू होता है and parallel slits और वही हमने यहाँ पर बना जाया है और concave reflection इसनी बात की है क्योंके अगर कोई surface होती है तो उसमें हमें focus करने की नहीं लेंस की जरुवत नहीं होती है concave surface कुदी जैसे कि आप जानते हैं यह concave surface है अगर कोई light rays इस पर कहीं पर भी आए तो यह particular point पर ही focus कराती है जैसे मालो यहाँ पर आई यह particular अगर ही reflecting है तो वैसे ही यहाँ पर आई तो इस तरीके से किसी एक ही point पर focus होता है इसलिए हमने यहाँ पर concave shape ली जिससे हमें lens की जरुवत ना पड़े और जितनी भी light rays आए reflect होकर किसी एक point पर ही focus करें इसी को हम कहते है reflection grating या concave reflection grating और basically इसका use आता है spectrum measure करने के लिए spectroscopy में या फिर monocrometer में, monocrometer means होता है light के अंदर 7 colors होते हैं उन कलरों को अलग-अलग कर देना that means dispersive element के तरह हम reflection grating जो यहाँ यहाँ पर यह होता है कि जो white light के 7 colors होते हैं उनको अलग-अलग कर देना कहलाता है dispersive element के तरह हम बोल सकते है reflection जो grating होती है वो dispersive element होती है और simply यह n-silits का समू या combination of n-silits होती है मुझा अमीद आपको reflection की rating बहुत अच्छे से समझ माई होगी Thank you